ताइवान पर दबाव बनाने के लिए चीन एक के बाद एक नई नई साजिशे रचता रहा है ताइवान पर कबजे का सपना चूर होता देखकर ड्रैगन बॉक लाया हुआ है इधर ताइवान की आर्मी चीन के नापाक मनसूबों का मुतोर जवाब देने के लिए पूरी तरह जटयार हो चुकी है चीन ताइवान के खिलाफ हवाई साजिश में भले ही नाकाम रहा है लेकिन ताइवान पर कबजा करना उसका सद्यों से सपना रहा है इस सपने को अंजाम तक पहुचाने के लिए ड्रैगन आर्मी अपनी 80 चोटी का जोर लगा रही है इसके बाद भी काम्याबी की कोई उम्मीद दिखाई नहीं दे रही है क्योंकि ताइवान के साथ अमेरिका और हिंदुस्तान पूरी तरह से खड़ा हो गया है भले ही चीन ताइवान को छोटा मुल्क समझता है भले ही चीन अपनी सामरिक शक्ती की दम पर ताइवान को जुकाना चाहता है लेकिन ताइवान भी अब पूरी तरह से जंग के लिए मुश्तयद हो चुका है चीन के हाल के दिनों में ताइवान पर हमला करने का जो बयान दिया था उसके बाद से ताइवान ने अपने तेवर पूरी तरह से बदल दिये हैं ताइवान ने हवा से लेकर समंदर तक और समंदर से लेकर धर्ती तक कि जो तैयारी की है उसे देखकर चीन की चुले हिल चुकी है ताइवान ने 10 अक्टूबर के बाद से लगातार वार ड्रिल जारी रखी है नाशनल डे के बाद से लेखर अब तक ताइवान ने अपनी पूरी शमता के साथ सेना को तयार कर लिया है ताइवान के मिसाइल सिस्टम का परिक्षन हो या फिर वार शिप का मोचा हो चीन से लोहा लेने की पूरी तयारी कर ली है ताइवान को पूरा भरोसा है कि अगर चीन उस पर कभी भी हमला करेगा तो हिंदुस्तान और अमेरिका उसके साथ खड़े होंगे ऐसा होगा भी क्योंकि ताइवान के बाद हिंदुस्तान ही वो मुल्क है जो चीन की चालबाजियों का मूँ तोड़ जवाब देने के लिए तयार है जाहिर है पूरी दुनिया के लिए एक नया वार फ्रंट तयार हो रहा है ऐसे में अमेरिका का ताइवान के साथ खड़ा होना चीन की मुश्किलों को बढ़ाने वाला होगा एक तरफ अमेरिका का मोर्चा होगा तो दूसरी तरफ हिंदुस्तान का समर्थन ऐसे में ताइवान को तूफाने रुप चीन के खलाफ बड़े युद्ध की वज़य बन सकता है लेकिन ताइवान ने साफ कर दिया है कि वो किसी भी हाल में अपने देश की स्वतंतरता से समझोता नहीं करेगा जाहिर है चीन को लेकर ताइवान के तेवर हमेशा से ही सकत रहे हैं ऐसे में चीन कोई न कोई हिमाकत जरूर करेगा चीनी हिमाकत का जवाब देने के लिए ताइवान ने क्या-क्या तैयारियां की है ताइवान की वाड ड्रिल के नाम पर चीन की क्या प्रतिक्रिया है तो क्या है ताइवान की तैयारी ताइवान ने कौन कौन से हतियारों का किया है परिक्षन युद्धभ्यास के नाम पर ताइवान से क्यों काप उठा है ची इन तमाम सवालों का जवाब जानने के लिए बन तक के साथ, वीरो रिपोर्ट भारत तक